हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में आज की वीडियो में बात करेंगे जो साइकलोजी का मैं आपको CDP का पोर्शन करवा रहा था सिक्षा मनवे ज्यान से कुछ इंपोर्टन टॉपिक करवाते हुए चल रहा था जिसको मैंने आपको 28-30 वीडियो दे मिल जाएगा ओके तो इस वीडियो का आप एंट तक देखते रहेगा आपको सारी इंफोर्मिशन मिल जाएगी तो नमस्कार दोस्तों मरे नाम है दीपक आप देख रहे हैं डीके गुपता ओंलाइन वीडियो फो गौर्मेंट अग्जाम चलिए शुरू करते हैं तो आज क हमारा टॉपिक है इस्मृति यानि की मेमोरी आप लिख सकते हो अब ये मेमोरी यानि की स्मृति होती क्या है तो शरल शब्दिक शब्म बात करी जाए तो जो कुछ भी व्यक्ति देखता है सुनता है समझता है उसका जो चीन मस्तिश्क में बनाता है उसी चीन के द्वारा जो आप याद करते हो उसी वो क्या कहा जाता है इस्मृति कहा जाता है फोर अग्जाम्पल के रूप में कई चीज में आपको जो पढ़ाता हूँ तो ट्रिक के माध्यम से पढ़ाता हूँ तो जो trick में मैं जो chin इस्तमाल करता हूँ या जो sign इस्तमाल करता हूँ या जो कि भी आपको याद करवाने के लिए परभावी रोप से जो diagram इस्तमाल करता हूँ वो क्या कहलाता है आपका चिन कहलाता है जिसके आदवारा आप उस चीज को समझने का या फिर याद करने की बात करते हो या फिर शरल्श आपदिक शब्द में और भी अच्छे से सरल से बात करी जाए तो आप जो कुछ भी देखते हो, सुनते हो, समझते हो न, अपने मस्तिष्क में बिठा लेते हो उसे हो क्या कहा जाता है? इसमृति यहनी की memory कहा जाता है अब मनो विज्यानिकों की बात मानी जाए, तो इसमृति की जो पक्ष होते हैं वो दो पक्ष होते हैं इस मृति के घनात्मक पक्षित तात्पर्य है कि पूर्व अनुभूतियों को याद करने की समाकता है। अब यहाँ पर क्या बात होगी। ध्यान रखेगा कि आपके मस्तिश्क में जो भी चीज इस्टोर है, जो भी चीज आपने याद कर रखे है। याद आजाती है और जब आपको उसकी जरूत होती है, तो आप उसको recall भी कर लेते हो। तो जो चीज आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई हो, जरूत मरने पड़ वो आपको ध्यान में आ जाता हो, वो क्या कहलाती है आपकी घनात्मक पक्ष कहलाते हैं। पर वहीं पर ही रिनात्मक यानि कि नेगटिव एक्सपेक्ट जो होते हैं, आपके बिल्कुल उसका उल्टा है। आप इसको कितने भी याद करने की कोशिश करो, वो आपको याद करने में यह समझने में नहीं आता है। पर अग्जामपल कि जब आप पेपर देते हो, तो कुछ चीज़ें आपने पढ़ी थी, लेकिन आप बहुत जोर दे रहे हो, याद करने ही कोशिश कर रहे हो, लेकिन ध्यान में नहीं आ रही। तो वो सारी चीज़ें कहा जाती है, नेगेटिव पक्ष में आती हैं, ओके। चलिए आप बात कर लेते हैं कि इस्मृति की अवस्थाएं यानि कि जो आपके इस्मृति होती है उसकी जो stages होती है वो कौन होती है तो कौन आपके ये तीन stages होती है संकेत, संचियन और तीसरा पुनरप्राप्ति जिसे आप English में encoding, storage and retrieval भी कहते हो अब ये तीनों के तीनों क समझाने कोशिश करता हूँ, पहली stage जो होती है, पहली अवस्था जो होती हो, encoding होती है, मतलब आप किसी भी संकेत को encode करते हो, जैसे कि for example, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये सारी की सारी चीजे क्या है, एक printed लिखी हुई चीजे हैं, जिसे आप समझने की कोशिश कर तो क्या है ये आपके लिए encoding है, आप आगे क्या करोगे, आप इन सारी चीजों को पढ़कर अपने दिमाग में store करोगे, संचेन करोगे, कि आपको कौन-कौन से चीजे समझ में आ रही हैं, वो आपके मन में मस्तिश में store हो जाएंगी, और जो चीजे नहीं आ रही हैं समझ में आप उसको थोड़ा एक-दो बार परियास करोगे, तो उसको भी आप store करोगे, मतलब सारी चीजे अपने मस्तिश में आप रख लोगे, तो क्या होगी आपकी storage होगी, और last में आपका पुनर प्राप्ति यानि की retrieval, अब ये क्या होता है, तो जब आप exam दे रहे होते हो अगजाम देते समय, आप जिस चीज के आपको जरूरत होती है, आप mind में सोचते रहते हो, आप उसे retrieve करते रहते हो, प्राप्त करते रहते हो, तो क्या कहलाता है, retrieval, तो ये तीन stages होती हैं आपकी इस्मृति की अवस्थाओं में, पहले सारी चीजों को देखना, encode करना, फ type of memory, कितने परकार की होती हैं, तो तीन परकार की होती है, important question है, यहीं से question पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा, कौन-कौन सी, तो आपके सामने दिख रहा है, समवेदी स्मृति, लगु अवदी स्मृति, या दिर्गिस्मिति, अब ये English में इसको sensory memory कहाता है, short term और long term memory कह तो इनों को अच्छे से समझानी कोशिश करता हूँ, मैं आपको, पहले हम बात कर लेते हैं, समवेदी स्मृति, यानि की sensory memory, अब ये होता क्या है, तो ध्यान रखिएगा, कि व्यक्ति के अंदर, जो भी आप किसी भी चीज को याद करके, ध्यान रखनी कोशिश करते हो, ज इसके अंदर, जो भी सूचना ही होती हैं, जो भी आपकी चीज़ें होती हैं, वो एक या एक सेकंड से भी कम समय के लिए आपके अंदर, इस्टोर रहती है, उसको कहते हैं, sensory memory, दूसरा, लगु अवधी, इस्मृति, यानि की short-term memory, इसके अंदर, जो भी व्यक्ति ध्यान कोशिश करता, जो भी चीज समझता है, वो व्यक्ति के अंदर, 30 सेकंड या फिर 30 सेकंड से कम समय तक चलती है, उसको क्या का जाता है, लगु अवधी, इस्मृति, यानि की जो भी चीज आप समझने ही कोशिश कर रहे हो, जो भी चीज आप पढ़ रहे हो, जो भी चीज आ आपको किसी भी नंबर को बताया जाएगा, तो जादा से जादा आप 30 सेकंड तक है, उससे कम समय तक अपने अंदर याद रख पाते हो, जब तक आप बार बार उसकी प्रैक्टिस ना करो तो, तो सारे के सारे नंबर कहा आते हैं, आपके हो लगु अबदी, इस्मृति के अंदर आते हैं, for example, मैं आपको अभी बोलू, कि एक नंबर लिखिये, कि 2, 5, 7, 9, 10, 12, तो यहाँ पर आप कई बच्चे हैं तो 30 सेकंड या, उससे कम समय के लिए उसको याद रख पाएंगे, 9, 7, 5, 12, यानि कि यहाँ तक कि मैं भी उस चीज को ध्यान में नहीं रख पा तो 30 सेकंड या 30 सेकंड से कम जो चीज़ें होती हैं, वो लगू अफदी स्मृति के अंदर आती हैं, और लास्ट आ जाता है आपका दिर्गिस्मिति यानि कि लॉंग टर्म मैमोरी, और यही सबसे जादा इंपॉर्टेंट है, अभी होता क्या है, तो लॉंग टर्म मैमोरी आपकी वो मैमोरी होती है, जिसमें आपकी जो सूचना है न, वो 30 सेकंड या फिर इससे अधिक समय के लिए, आप अधिक कितना, तो कोई भी उसकी समय सीमा नहीं है, कितने भी समय सीमा के लिए आपके अंदर स्टोर यानि की सेव रह सकती है, फोर अग्जम्पल आपका मु तो करीब करीब, 12-13 साल पुरानी बात होगी, मुझे ध्यान भी नहीं कितनी साल पुरानी बात है, तो पहले लाइड लाइड लाइन नमबर मुझे आज भी याद है, क्यों? क्योंकि अच्छी तरीके समने याद कर रखा उसको, तो ये आपके अंदर यहां पर वो सारी ची समृति और दिरग समिति, अब यह जो दिरग समिति है, इसके कुछ पार्ट्स भी है, और यहीं से कोश्चन से आपके बहुत पूछे जाते हैं, तो जैसे कि मैंना आपको बोला, इसमृति के तीन परकार है, तो दिरग समिति यानि कि जो आपके लॉंग टरम मेमोरी होते है यह उसके दो पार्ट्स है, पहला प्रासंगी की स्मृति जिसे आप episodic memory कहते हो और दूसरा अर्थगत स्मृति जिसे आप somatic स्मृति यानि की memory कहते हो, अब यह दोनों की क्या है, दोनों का अच्छे से समझानी कोशिश करता हूँ मैं आपको, तो पहला है हमारा episodic memory जिसे प्रासंगी इस्मृति कहते हैं, अब इस इस्मृति के अंदर आपकी वो सारी चीज़ें आती हैं, जो कि आपके नीची जीवन से संबंदित होती हैं, वो सारी घटनाएं आपको यहाँ पर याद रहती हैं, for example, आपके बचपन के दिन कहां बीते थे, for example, कि आपने बोला कि मेरे बचपन के दिन जम्मू कश्मीर में बीते थे, या फिर मैं आपके 5 साल पहले आप कहां गए थे, किस परकार की घटना होती, तो आपके जीवन से संबंदित जितनी की घटना ही होती है न, वो सारी के सारी episodic memory यानि की प्रासंग क्सर्टी कहलाती है, और वहीं पर ही, art gat mism 자기 यानि की जो आपका summative Smriti होता है, वो आपके कौन से होते हैं, तो summative smriti, आपके वो smriti होते हैं, जिसमें आपकी ज्यान, सूचना संबंदित आपके स्मिर्थी होती है न वो वाली जैसे की C-A-T-Cat Cat का अर्थ क्या होता है? Billy जैसे की 2 जमा 2 क्या होता है? 4 तो इस परकार के जो स्मिर्थी होती है जो ग्यान सूचना उसे संबंदित होती है वो आपके स्मिर्थी अर्थगर्थ स्मिर्थी में आती है दोनों चीजों को ध्यान रखेगा नीजी जीवन से घटनाई जो संबंदिद होती है और प्रासंगी के स्मिर्थी होती है और जो आपके ज्यान सूचना से संबंदिद होती है वो अर्थगर्थ स्मृति के अंदर आती है अब यहां से episodic जो memory है यहीं से questions पूछे जाते हैं कि आपके नीजी जीवन से संबंदी जो गटनाई होती है वो किसके अंतरगत आता है तो वो आता है आपका प्रासंगे की स्मृति यानि कि episodic memory के अंदर तो यह था आज का पूरा का पूरा आपका topic memory इसमृति से अब यहां चे जो important question पूछे जाते हैं वो मैं आपको next video में करवाओंगा क्यूंकि इसकी जो question है वो बहुत कम पूछे जाते हैं तो ढूंड़ने मुझे time लग रहा वो question के slides आपकी बन नहीं पाई है अब तक कितने पूछे गए है वो पूरा का पूरा important जितने भी question मिल जाएंगे 10, 12, 20, 22, 25, 30 वो सारे के सारे मैं आपको यहां पर करवा दूँआ next video में अब तक मुझे केवल 8 से 9 question ही मिले हैं इसलिए मैंने वो question को डाला नहीं है तो यह था आज का मारा पूरा का पूरा चेप्टर memory यानि कि स्मृति से किस परकार का theoretical portion आता है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीच चागर वीडियो को लाइक करना ना भूलेगा उस सभी वीडियो का link directly आप वहाँ पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हो और अगर आपने इस चनल अब तक subscribe नहीं कर रहा तो जल्दी से subscribe कर लिज़ो और उसके साथ में जो बैल आइकन होगा उसको भी दबा दीजेगा ताकि आने वाली वीडियो को नोडिफिक्षन आपको time to time मिलती रहे तो दोस्तों आज की वीडियो में बस एतना ही आप से फिर मुला कात होगी नेक्ट वीडियो में जब तक के लिए जय हिन जय भारत